अरे अरे टाइम हो गया क्लास का। It's almost three and champs batch की क्लास स्टार्ट होने वाली है। आज हम कुछ नया पढ़ने वाले हैं। चलो let's go to class. Oh my God, ये मैं क्या देख रही हूँ, आज ऋषभ परेशान है। अगेन कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो हो ही जाती है। तो मैंने ऋषभ से पूछा कि वो इतना परेशान क्यों है, क्या उसको कुछ समझ नहीं आ रहा या क्या उसको स्टडीज बोरिंग लग रही है। तो उसने मुझे बहुत सी इम्पोर्टेंट और बहुत एक अपनी प्रॉब्लम बताई, जो कि प्रॉब्लम हमारी रियल लाइफ सिचुएशन से। वो बोलता है कि मैम मेरी मम्मी जो है वो रात में काम करती हैं, और वो रात में इसलिए काम करती हैं क्योंकि वो यूएस क्लाइंट से बात करती हैं, और यूएस क्लाइंट्स क्या रात को सोते नहीं हैं क्या? तो मैंने भी उसकी प्रॉब्लम बहुत गंभीरता से सोची और उसने मुझे ये भी बोला कि मेरी मम्मी मुझे रात को बिल्कुल भी टाइम नहीं दे पाती। पहले हम स्टोरी टाइम करते थे अपनी मम्मी के साथ, लेकिन जब से मम्मी की शिफ्ट चेंज हुई है, मम्मा की नाइट शिफ्ट हो गई, तो मम्मा काम करती हैं रात को और ये बोलती हैं कि जो यूएस क्लाइंट्स हैं वो दिन में, जब हमारे यहाँ पे रात होती है वहाँ पे दिन होता है। तो मैम ऐसा क्यों होता है? जब रात होती है तो हर जगह रात होनी चाहिए ना, सबको सोना चाहिए, पर ऐसा क्यों कि यूएस में दिन हो रहा है और मम्मा मेरी यहाँ पे काम कर रही है? तो यही तो मैम क्लियर करने आई है। मैंने सोचा ये मैं पूरे चैप्टर में क्लियर करूं और ऋषभ ही नहीं बाकी सब बच्चों की प्रॉब्लम ऐसे सॉर्ट हो जाए। So hello children, how are you all? My name is Tanya Sharma. I welcome you all my champions to the champs batch of class 6. आज हम स्टार्ट करने वाले वेरी ब्यूटीफुल टॉपिक जिसको हम बोलते हैं motions of the earth. हमारी प्यारी अर्थ कितनी सारी चीजें करती है, आज हम उस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम ये पढ़ते हैं कि जो हमारी अर्थ है क्या वो ऐसी है बिल्कुल दिखने में। हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कि हमारी अर्थ, हमारी प्यारी अर्थ थोड़ी सी टिल्टेड है। थोड़ी सी क्या है? थोड़ी सी टिल्टेड है, यानी कि इसमें थोड़ा सा स्लैंटिंग मोशन है, थोड़ी सी झुकी हुई है। तो अगर ये झुकी हुई नहीं मैम, ये झुकी हुई क्यों है, ऐसा क्या होता है? तो सबसे पहले आओ एक सुंदर सी अर्थ बनाते हैं। आप सब एक पेंसिल और एक पेपर ले लो या फिर एक कॉपी ले लो। हम एक प्यारी सी अर्थ बनाते हैं और देखते हैं कि अर्थ में और क्या-क्या होता है जो हमने प्रीवियस चैप्टर ऑफ geography में भी पढ़ा। चलिए एक प्यारी सी अर्थ बनाते हैं और बहुत सारे बच्चों ने सही कमेंट किया कि जो अर्थ की शेप है वो स्फेरिकल नहीं है, इट इज जियोइड। और हम इसको जियोइड क्यों बोलते हैं, आइए देखते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल ये हमने अपनी प्यारी अर्थ बनाई जो मैं ब्लू कलर से बना रही हूँ, ठीक है। ये जो हमने अर्थ बनाई ये मैं बिल्कुल भी स्फेरिकल नहीं बना रही हूँ, ये बन गई है स्फेरिकल बट नहीं, हम इसको स्फेरिकल नहीं, हम इसको जियोइड शेप बनाएंगे, ठीक है। विच मीन्स नॉर्थ पोल और साउथ पोल में क्या है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल में फ्लैट है और बीच में हमारे चीक्स बल्ज आउट होते हैं, ऐसे वो बल्ज आउट होती है। ठीक है, तो हमने ये देखा कि जो हमारी प्यारी अर्थ है ये नॉर्थ पोल है इसका और ये हमारी प्यारी अर्थ का साउथ पोल है। और हमने ये भी देखा कि इसको इक्वेटर पे ये डिवाइड भी होती है। ये इक्वेटर पे क्या होती है? डिवाइड भी होती है। और इक्वेटर को क्या माना जाता है? जीरो डिग्री। ठीक है, इक्वेटर को क्या माना जाता है? जीरो डिग्री। अब बात तो ये आती है कि मैम अगर हम अर्थ को बीच में से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, तो क्या अर्थ टू हाफ्स में या फिर टू स्फेयर्स में डिवाइड हो जाएगी? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जैसे कि हमने देखा अर्थ क्या होती है, हमारी प्यारी अर्थ होती है रोटेट। हमारी प्यारी अर्थ क्या होती है? रोटेट होती है। रोटेट होने का मतलब वो अपने ही एक्सिस पे, जैसे कि हम बॉल को ऐसे घुमाएंगे, वो स्पिन करती है, रोटेट करती है अपने एक्सिस पे। तो ये सारी चीजें जो हैं ये क्या हैं? ये इमेजिनरी हैं। क्या है ये? इमेजिनरी। ठीक है, तो अर्थ क्या करती है? रोटेट करती है अपने एक्सिस पे। और ये जो एक्सिस है इसका, ये इमेजिनरी एक्सिस है, ये हम अर्थ में फाइंड आउट नहीं कर सकते क्योंकि ये है ही नहीं। ये तो हमने अर्थ को, हमारी प्यारी अर्थ को समझने के लिए बनाया, राइट। तो एक्सिस जो है वो इमेजिनरी है और ये जो इमेजिनरी एक्सिस है ये टिल्टेड है। ये क्या है? टिल्टेड है। तो हम अर्थ के एक्सिस बनाते हैं जो कि टिल्टेड है, तभी तो हमें पता लगेगा कि अर्थ क्या है, झुकी हुई है। तो जैसे कि ये हम बनाते हैं अर्थ का एक्सिस, तो इससे हमें पता लगता है कि जो अर्थ है वो कहीं ना कहीं झुकी हुई है। ठीक है, तो मैम ये कौन से एंगल पे झुकी हुई है? ये झुकी हुई है 23 एंड हाफ डिग्री के एंगल पर झुकी हुई है। लेकिन हमें कैसे पता लगा? क्योंकि अगर हम अर्थ को डिवाइड करते हैं पूरी लाइन पे, ठीक है, अगर हमने अर्थ को डिवाइड किया पूरी लाइन पे, तो ये देखो यहाँ नॉर्थ पोल से साउथ पोल एक ऐसा एंगल बनता है जो कि 90 डिग्री का एंगल बनता है। और अर्थ कितने एंगल पे झुकी हुई है? अर्थ झुकी हुई है 23 एंड हाफ डिग्री के एंगल पे। ठीक है, ये वाला जो एंगल है, ठीक है, इसको बोलते हैं वर्टिकल प्लेन। ठीक है, ये वाला आप देखो और ये देखो यहाँ से अर्थ थोड़ी झुकी हुई है, ये हमने अर्थ को झुका हुआ दिखाया, तो ये वाला जो एंगल है ये होता है 23 एंड हाफ डिग्री एंगल पे अर्थ क्या है, टिल्टेड है, अर्थ झुकी हुई है। ठीक है, 23, ये बेटा ध्यान रखो फटाफट, ये लिख लो, टिल्टेड मतलब अर्थ 23 एंड हाफ डिग्री एंगल पे झुकी हुई है। तो मैम जो आपने ये ग्रीन वाली लाइन बनाई ये क्या है? ये भी इमेजिनरी लाइन है। इमेजिनरी लाइन सारी होती हैं, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, इक्वेटर, ये सब इमेजिनरी लाइंस हैं।
पर ये वाली लाइन तो मैम आपने एक्सिस बताया, ये जो डॉटेड लाइन है ये क्या है, ये है एक्सिस जिसपे क्या होती है, अर्थ करती है रोटेट। अर्थ क्या करती है, अर्थ करती है रोटेट। ऑल राइट, तो अर्थ रोटेट कर रही है 23 एंड हाफ डिग्री के एंगल पे झुककर, ठीक है, और पूरा रोटेट कर रही है। इतना समझ आया? अब बात होती है कि जो ऋषभ की प्रॉब्लम थी कि मम्मा यहाँ इंडिया में वर्क करती हैं रात को, लेकिन यूएस में दिन होता है, यूएस क्लाइंट से बात करती हैं, ऐसा क्यों है? जब हम डे और नाइट का पता लगाते हैं, जब हम जब हम बोलते हैं कि ऐसा क्यों कि कुछ जगह हो रहा है डे और कुछ जगह हो रहा है नाइट, सेम टाइम पर, सेम टाइम, ठीक है, सेम टाइम पर एक जगह मानो हो रहा है दिन और दूसरी जगह हो रही है रात, तो ये कैसे पॉसिबल है? तो इसके लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि सन क्या करती है, तो अर्थ क्या करती है, अर्थ रिवॉल्व भी करती है। रोटेशन समझ आ गया कि अर्थ रोटेट करती है, समझ लेते हैं ये क्या है, अर्थ रोटेट कर रही है अपने खुद के एक्सिस पे, ये इक्वेटर है और ये इमेजिनरी लाइन क्या है, अर्थ का एक्सिस, और अर्थ का एक्सिस कितना टिल्टेड है, 23 एंड हाफ डिग्री के एंगल पे टिल्टेड है। पहली चीज क्लियर हो गई। रोटेशन की डेफिनेशन भी कर लेते हैं। Rotation is the movement of earth on its own axis. अपने खुद के एक्सिस पे रोटेट होना मतलब रोटेट करना, मतलब रोटेशन पाना, मूव करना, अपने खुद के एक्सिस पे मूव करना हमारा क्या होता है, movement of the earth on its own axis is known as rotation. तो आई होप बच्चों रोटेशन आपको क्लियर हो गया, ठीक है। अब बात यही है ना कि डे और नाइट में क्या फर्क होता है। चलिए आते हैं, एक सुंदर डायग्राम बनाते हैं फिर से और डे और नाइट को समझते हैं। हमें ये भी पता है कि जो अर्थ है वो सन के आगे रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। ये हमने बनाया अपना सन, ठीक है। तो मेरे साथ छोटे-छोटे डायग्राम्स बनाते रहो। ये हमने बनाया sun, sun should be of definitely yellow colour, ठीक है। ओ, ओ ठीक है, ये हमने बनाया अपना सन और हमें ये पता है कि जो अर्थ है वो रिवॉल्व करती है। रिवॉल्व का मतलब सन का चक्कर लगाना, ठीक है, और वो भी अपने ऑर्बिट पे करती है, वो भी अपने ऑर्बिट पे करती है। चलो ये एक ऑर्बिट बनाते हैं बढ़िया सा, ठीक है, एक ऑर्बिट बनाते हैं बढ़िया सा, और वो भी इमेजिनरी है, ठीक है। मुद्दे की बात ये है कि जो ऑर्बिट है वो भी इमेजिनरी है, और ऑर्बिट जो है वो कोई सर्कुलर मोशन में नहीं है, ठीक है। जो ऑर्बिट है कोई सर्कुलर मोशन लग रहा है नहीं, ये भी सर्कुलर मोशन में नहीं है, ये इलेप्टिकल मोशन में। अभी इसके सबके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मानो कि अर्थ हमारी, मान लो कि अर्थ हमारी इधर है और अर्थ इधर से इधर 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 पूरा घूमती है, पूरा एक चक्कर लगाती है सन के इर्द गिर्द, तो हो जाता है हमारा 1 ईयर 365 एंड हाफ टाइम में या इतने दिन में वो कंप्लीट कर देती है पूरा रेवोल्यूशन, यानी कि सन के आगे घूमना, ठीक है। चलिए हम बनाते हैं अपना अर्थ अब, ठीक है। मान लो हमारी अर्थ ये है, ठीक है, एक मिनट, ओके। मान लो कि हमारी अर्थ कुछ इस तरीके की है, ठीक है। और अर्थ के हमने बीच वाला पॉइंट जो 90 डिग्री वाला पॉइंट है वो भी बनाया, ठीक है, वो भी बनाया। उसको क्या बोलते हैं वो भी बताती हूँ अभी, ठीक है। तो हमने मानो कि अर्थ को डिवाइड कर दिया इस वाले एंगल पे, अर्थ होगी डिवाइड। तो कहा जाता है कि जब हम अर्थ को एक इमेजिनरी लाइन से कट करते हैं, अभी हमने इसको टिल्ट नहीं किया, असली में तो अर्थ टिल्ट भी होती है, ठीक है। तो मान लो अगर हमने अर्थ को डिवाइड कर दिया और सन की रेज पड़ रही हैं इस तरफ, सन की रेज पड़ रही हैं इस तरफ, ठीक है, तो ये वाली साइड क्या हो जाएगी, ये वाला साइड हो जाएगा डे टाइम, ये वाला साइड हो जाएगा डे टाइम। और यहाँ पे सन की रेज नहीं पड़ रही तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा नाइट टाइम, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा पूरा नाइट टाइम। लेकिन मैम अभी थोड़ी देर पहले आपने ये सिखाया कि अर्थ में टिल्ट है, अर्थ बिल्कुल भी ऐसी नहीं दिखती, ठीक है, अर्थ बिल्कुल भी ऐसी नहीं है, अर्थ तो झुकी हुई है। तो जब झुकी हुई है तो क्या, तो क्या मैम हो सकता है कि अगर अर्थ टिल्टेड है तो सिर्फ कुछ पार्ट्स में ही दिन हो और कुछ पार्ट में रात हो? पर ये बात तो आपको समझ आ गई ना कि जहां पे सन की रेस पड़ रही है वो वाला अर्थ का पार्ट होता है डे टाइम, और जहां पे सन की रेस नहीं पड़ रही, ठीक है, वो वाला पार्ट क्या हो जाएगा, वो वाला पार्ट हो जाएगा हमारा, जहां सन की रेज नहीं पड़ रही वो वाला पार्ट हो जाएगा नाइट। तो this is night, this is day, क्योंकि यहाँ पे सन की डायरेक्ट रेज पड़ रही है। अब बात आती है कि अभी तो मैम आपने बताया कि अर्थ टिल्टेड है, फिर क्या सिनेरियो होगा। चलिए अब आते हैं एक और अर्थ का डायग्राम बनाते हुए आगे चलते हैं और हम समझते हैं कि अर्थ जब टिल्टेड है तो कैसे सिनेरियो बदलेगा। तो सबसे पहले <clears throat> सबसे पहले अगर हम अर्थ को डिवाइड करते हैं टू इक्वल पार्ट्स के अंदर, ठीक है, टू इक्वल पार्ट्स के अंदर, तो ये क्या बन गई, ये सारी इमेजिनरी लाइंस होती हैं, ठीक है। अर्थ को हमने टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, टू इक्वल स्टैंडिंग लाइन लग रही है हमें, ओके।
ठीक है, टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, पर अर्थ तो ऐसी बिल्कुल भी नहीं है, अर्थ तो टिल्टेड है। तो ये वाली जो लाइन है ये क्या है मैम? ये वाली लाइन एग्जैक्टली हमें बताती है कि इस वाले पार्ट में क्या आती है, रोशनी आती है, और इस वाले पार्ट में रोशनी नहीं आती। तो इसको बोलते हैं सर्कल ऑफ illumination. क्या बोलते हैं इसको? Circle of illumination. ये वाली जो लाइन है, ठीक है, ये भी इमेजिनरी लाइन है, ये भी इमेजिनरी लाइन है, ठीक है। ये सिर्फ हमें डे और नाइट का पता बताती है कि इस तरफ डे है, इस तरफ नाइट है, ठीक है। और उसके बाद ये वाली लाइन को क्या बोला जाता है? Circle of illumination. Illumination इसको क्या बोलते हैं? सर्कल ऑफ illumination, इसको बोलते हैं सर्कल ऑफ illumination, ठीक है। अब आते हैं सर्कल ऑफ illumination की डेफिनेशन करने के लिए, ठीक है। ये सर्कल क्या करता है? डिवाइड करता है day from the night on the globe of the earth, इसलिए इसको सर्कल ऑफ illumination बोलते हैं। ये बताती है लाइन, ये भी इमेजिनरी है, ये बताती है इस तरफ डे है और इस तरफ नाइट है, ठीक है। लेकिन ये सर्कल ऑफ illumination जो है ये एक्सिस से बिल्कुल अलग है। एक्सिस बताएँगे भी क्या होता है, एक्सिस पे तो वो रोटेट करती है और एक्सिस पे वो झुकी हुई है, ठीक है। तो झुकी हुई लाइन और illumination लाइन दो अलग लाइंस हैं, ठीक है। सर्कल ऑफ illumination बस आधे में डिवाइड करके बता रही है यहाँ डे है यहाँ नाइट है, ठीक है। और illumination, और illumination हो गया, ये डे और नाइट बता रही है, डिवाइड कर रही है, लेकिन दूसरी एक्सिस जो है वो झुकी हुई है। हमेशा ये याद करना, जो एक्सिस है वो 23 एंड हाफ डिग्री पे झुकी हुई है, ठीक है। और earth takes about 24 hours to complete one rotation. ये ऐसे रोटेट करने में 24 आवर्स लगाती है और पूरा, अ, ये सन है इसके इर्द गिर्द घूमने में कितना टाइम लगाती है? पूरे ईयर, वन ईयर लगाती है, जिसमें 365 से 65 एंड हाफ होते हैं डेज, ठीक है। और अगर एक में द पीरियड ऑफ rotation एक दिन कंप्लीट कर रहे हैं तो मतलब हम अर्थ डे मना रहे हैं। अर्थ डे का मतलब क्या होता है कि हम एक पूरा रोटेशन कंप्लीट करने हैं। अर्थ अगर पूरा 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 ऐसे घूमी, ठीक है, तो क्या हुआ? अर्थ डे हो गया। अर्थ अगर घूमते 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 सन के आगे पीछे घूम रही है ऐसे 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 करके, ठीक है, वापस आ गई अपनी जगह, तो क्या हुआ? That is called, that is called a revolution. मतलब वो पूरा सन के आगे पीछे घूमी रोटेट करते हुए, ठीक है, तो हमें सर्कल ऑफ illumination क्लियर हो गया। अब वापस आते हैं कि मैम सर्कल और इल्यूमिनेशन, ठीक है, और आप एक्सिस साथ में बना के दिखाओ। तो इल्यूमिनेशन से डे और नाइट का पता लग गया, जैसे कि हमने यहाँ बनाया इल्यूमिनेशन, ये, ये वाली लाइन से हमें डे और नाइट का पता लग गया, ठीक है। एक्सिस से क्या होता है बेटा, देखो अगर, ठीक है, अगर देखो ये पूरा रोटेशन 24 आवर्स में कंप्लीट होता है, यानी कि एक पूरा दिन, ठीक है, तो देखा जाए ऐसे तो 12 आवर्स की डे होनी चाहिए और 12 आवर्स की नाइट होनी चाहिए, पर क्या ऐसा होता है? नहीं मैम, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। कभी कभार डेज बड़े होते हैं, कभी कभार नाइट्स बड़ी होती हैं। तो ये क्यों पॉसिबल है, ऐसा क्यों होता है कि कभी कभार डेज बड़े होते हैं और नाइट छोटी होती है? जस्ट बिकॉज कि हमारी अर्थ टिल्टेड है, ठीक है। तो क्यों, अगर क्वेश्चन आ गया आपसे भी कोई पूछ ले जनरल नॉलेज, ऐसा क्यों होता है, वाई, वाई ये लिखते हैं, why we do not have, why we do not have 12 hour day and 12 hour night, ठीक है। ऐसा क्यों है कि 12 घंटे के दिन होना चाहिए, 12 घंटे की रात होनी चाहिए? ऐसा नहीं होता, ठीक है। Why we do not have, तो सबसे पहली बात आएगी दिस इज नॉट पॉसिबल, ठीक है, नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि समटाइम्स, समटाइम्स डेज आर लॉन्गर, कभी कभार दिन बड़े होते, डेज आर लॉन्गर ऑलवेज, ठीक है। Why we do not have always, यहाँ पे ऑलवेज लिखते हैं, हमेशा ऐसा क्यों नहीं होता, ठीक है। आंसर क्वेश्चन में है ऑलवेज, हमेशा ऐसा क्यों नहीं, तो कई बार पॉसिबिलिटी हो सकती है बट हमेशा ऐसा नहीं होता, ठीक है। And sometimes nights are longer, longer, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है ऐसा क्यों है, क्यों है बेटा ऐसा? इसका आंसर है क्यों है, क्योंकि इसका सिर्फ से आंसर है कि आवर earth, आवर earth, हमारी प्यारी अर्थ इज टिल्टेड, हमारी प्यारी अर्थ क्या है, झुकी हुई है 23 एंड हाफ डिग्री के एंगल पर, ठीक है। पर मैम इसके झुके होने का हमें प्रैक्टिकल दिखाओ। अब आते हैं प्रैक्टिकल पर, ठीक है। सर्कल ऑफ इल्यूजन कंप्लीट हो गया। अब आते हैं प्रैक्टिकल पर, जहां हम पढ़ते हैं कि एक्सिस और सर्कल ऑफ illumination क्यों डिफरेंट है। अगर हमारी प्यारी अर्थ ऐसे होती, सीधा एकदम होती, है ना, एकदम स्पीयर होती, ठीक है, जियोइड ना होती, बिल्कुल सीधी होती, झुकी हुई ना होती, तो हो सकता था कि 12 घंटे के दिन होते और 12 घंटे की रात होती। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि आवर earth इज टिल्टेड, क्योंकि our earth is tilted on the angle of, On the angle of 23 degree and a half. और झुके होने के चक्कर में, झुके होने के चक्कर में कुछ दिन लंबे हो जाते हैं और कुछ दिन छोटे हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ आया? कुछ दिन लंबे हो जाते हैं, कुछ दिन छोटे हो जाते हैं। मैम और डिटेल में समझाओ। बिल्कुल, और डिटेल में समझने के लिए आज एक और बनाते हैं अर्थ, ठीक है, और बनाते हैं सन। ठीक है, ये हो गया हमारा sun, this is our sun, okay, this is our sun. Sun actually बड़ा होता है बट कोई बात नहीं, बड़ा बना लेते हैं सन को। ठीक है, सन की आधी रेज हम इधर से दिखाएंगे, दिस इज सन। ठीक है, हम आधा सन बना रहे हैं क्योंकि सन बहुत बड़ा है। ठीक है, ये हो गया हमारा सन, ओके, और हम बीच में बना रहे हैं अर्थ। ठीक है, यहाँ पे हम अर्थ बनाएंगे और सारे बच्चे ये बनाएंगे ताकि हमें समझ आ जाए कि हम क्या समझने वाले हैं। ठीक है, हमने अर्थ थोड़ी सी बड़ी इसलिए बनाई ताकि हम समझ जाएं, लेकिन सन बड़ा होता है। ठीक है, चलिए अब हमने ये देख लिया कि सन बड़ा होता है। सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, सर्कल ऑफ illumination, because ये डिवाइड कर रहा है अर्थ को। ठीक है, सर्कल ऑफ illumination बनाएंगे। ठीक है, ये हमने आधा डिवाइड कर दिया, ये एक्सिस नहीं है, ये क्या है, सर्कल ऑफ illumination जो डे और नाइट बताता है। ठीक है, इसके अलावा हमने क्या कर लिया, हमने अब बनाया एक्सिस जिसपे अर्थ हमारी घूमती है, जिससे अर्थ हमारी घूमती है, यानी कि अर्थ का ओन एक्सिस जो कि 23 डिग्री एंड हाफ पे क्या है, टिल्टेड है। अर्थ टिल्ट हो गई अब यहाँ पे। अब बना, हम बनाएंगे यहाँ पे इक्वेटर। अब हम क्या बनाएंगे यहाँ पे, इक्वेटर। तो अगर हम इक्वेटर बनाएंगे, क्योंकि ये टिल्टेड है तो इक्वेटर भी तो ऐसे होगा। ठीक है, इक्वेटर भी तो ऐसे होगा। Let me take some more colours. Okay, तो अगर हम इक्वेटर बना रहे हैं तो ये हुआ हमारा इक्वेटर। ठीक है, इक्वेटर भी टिल्टेड होगा ना थोड़ा सा। ओके, अब हमें ये पता है इक्वेटर के ऊपर वाली लाइन को क्या बोलते हैं, इक्वेटर के ऊपर वाली लाइन है हमारी tropic of Cancer. Tropic of Cancer के ऊपर क्या है, tropic of sorry Arctic circle. और ये अगर हमारा इक्वेटर है, इक्वेटर का ना कलर चेंज कर देते हैं। ये अगर हमारा इक्वेटर है, ठीक है, इक्वेटर पूरा अर्थ को डिवाइड कर रहा है, तो इसके नीचे वाला हिस्सा क्या हो गया, इसके नीचे वाला हिस्सा हो गया, ये हो गया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ये हो गया सदर्न हेमिस्फीयर। अभी इसको मार्किंग करेंगे, ठीक है। इसके नीचे क्या हमने बना लिया यहाँ पे, ओके, इसके नीचे हमने बना लिया सदर्न हेमिस्फीयर और हम बता रहे हैं कि ये क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, और ये क्या है, Tropic of Arctic Antarctic circle, ठीक है, एंटार्क्टिक सर्कल। क्योंकि मैम आप टेढ़े टेढ़े क्यों बना रहे हो, क्योंकि अर्थ टिल्टेड है, अगर अर्थ झुकी हुई है तो हमें इक्वेटर भी तो ऐसे झुका हुआ होगा, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी झुका हुआ होगा, क्योंकि अर्थ सीधी नहीं है, अर्थ ऐसे है। तो आपको मेरा physics wallah भी तो ऐसे झुका हुआ लग रहा है, अगर मैं ऐसे खड़ी हूँ तो physics wallah बिल्कुल सीधा है, अगर मैं ऐसे हूँ physics wallah भी टेढ़ा हो गया, यस और नो। तो ऐसे ही ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी टेढ़ा हो गया। ये अब हम करते हैं इसको मार्क, ठीक है, यहाँ पे सब कुछ क्लैरिटी मिल जाएगी। अब हम करते हैं सबको मार्क। तो सबसे पहले ये हो गया हमारा नॉर्थ पोल और सिमिलरली नीचे साउथ पोल। ये क्या हो गया हमारा, this is equator, this is equator, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ऊपर वाला ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, नीचे वाला ये Tropic of Capricorn, Tropic of Capricorn, इसके नीचे ऊपर वाला क्या हो गया, आर्कटिक सर्कल, आर्कटिक सर्कल, ठीक है। और नीचे क्या होगा, ये वाला अंटार्कटिक सर्कल, एंटार्क्टिक सर्कल, ये याद हो गया। इसके नीचे वाला पार्ट, ये वाला पार्ट हो गया सदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है, सदर्न हेमिस्फीयर। एंड ऊपर वाला पार्ट हो गया यहां से लेके यहां तक नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। क्या हो गया बेटा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। यहां तक क्लियर हो गया, मार्किंग कर ली। अब अगर हम देखें सन, क्योंकि अर्थ झुकी हुई है, सन की डायरेक्ट रेस पड़ रही है इस तरफ से, तो कहने का भाव ये हुआ कि यहाँ पे सन की डायरेक्ट रेस पड़नी है तो यहाँ पे डायरेक्ट पड़ेंगी, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट पड़ेंगी, यहाँ पे स्लैंटिंग पड़ेंगी और यहाँ पे कम कम पड़ेंगी, ठीक है, ये यहाँ पे पड़ रही हैं। अब हमें क्लियर हो जाएगा कि कितना दिन है और कितनी रात और कहाँ तक है, बिकॉज सर्कल ऑफ इल्यूजन हमें बताता है कि कहाँ दिन हो रही है और कहाँ रात हो रही है, ठीक है। तो अभी बस आप देखते जाओ मैजिक और सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन और हमें क्लियर होता जाएगा कि दिन कहाँ है और कितना है, ठीक है। तो कहाँ होगा दिन, यहाँ पे होगा, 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 ठीक है। और ये वाली जगह क्या होगी, रात होगी। तो मैम अब आप ये बताओ कि कितनी लंबी रातें हैं और कितना लंबा दिन है।
अगर आप देखो कि डायरेक्ट सन की रेज यहाँ पे पड़ रही हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, तो ये वाली अगर आप देखोगे यहाँ पे डे है, यहाँ पे डे है, यहाँ पे डे है, तो यानी कि यहाँ जो डे है वो लॉन्गर है। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो डेज हैं वो लॉन्गर चल रहे हैं। ऑन दी अदर हैंड अगर आप रातें देखोगे तो रातें एज कंपेरेटिवली छोटी होंगी, ठीक है। रातें अगर आप देखोगे, रातें एज कंपेरेटिवली क्या होंगी, छोटी होंगी। रातें क्या होंगी, अभी हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं, ठीक है। रातें क्या हैं, एज कंपेरेटिवली छोटी हैं, दिन लंबे हैं और रातें छोटी हैं। ऑन दी अदर हैंड अगर हम सदर्न हेमिस्फीयर का देखेंगे, यहाँ पे दिन छोटे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो दिन क्या है, यहाँ पे दिन छोटे हैं। लेट्स सी, ये वाला कलर से दिन देखो कितने छोटे हैं यहाँ पे, ठीक है। दिन देखो कितना छोटा है, ये वाला पूरा इससे कंपेयर करेंगे, ठीक है। दिन देखो कितना कितना छोटा है, ओहो दिन, दिन ओनली डे, ठीक है। ये डे देखो, डे छोटा है, डे छोटा है, लेकिन रातें एज कंपेरेटिवली लंबी हैं। रातें क्या हैं, लंबी हैं, रातें लंबी। तो अगर हम बोले, अगर हम बोले कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अगर डेज लॉन्गर हैं और ठीक है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, क्योंकि हम यहाँ पे हेमिस्फीयर भी बोल रहे हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में डेज लॉन्गर हैं और उधर से नाइट्स छोटी हैं। नाइट्स क्या हैं, स्मॉल है, लेस है, स्मॉल। और ये उल्टा हो जाता है, सदर्न हेमिस्फीयर में रेसिप्रोकेट हो जाएगा, ठीक है। ये सदर्न हेमिस्फीयर, सदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो जाएगा, सदर्न हेमिस्फीयर में रिवर्स हो जाएगा, सदर्न हेमिस्फीयर में रिवर्स हो जाएगा। जैसे कि अगर हम बोलें कि दिन जो है वो छोटे हैं, like days are not longer, days are shorter, और यहाँ पे रातें लंबी हैं, नाइट्स आर लॉन्गर, नाइट्स जो हैं वो लंबी हैं। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अगर गर, सर्द गर्मियां चल रही हैं, गर्मियों में ही होता है ना, समर्स में होता है ना कि दिन लंबे होते हैं और रातें छोटी हैं। बिकॉज क्यों है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर्स है, समर्स इसलिए है क्योंकि यहाँ पे दिन लंबे हैं और रातें छोटी हैं, राइट। दिन लंबे हैं और रातें छोटी हैं। ऑन दी अदर हैंड अगर ऊपर मतलब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर चल रहा है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर चल रहा है, तो सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर सीजन चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे दिन छोटे हैं, ठीक है। तो ऊपर और नीचे का भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और यहाँ तो आप देख ही सकते हो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में डे लॉन्गर है तो नाइट छोटी है, क्योंकि यहाँ पे समर सीजन चल रहा है। और सदर्न हेमिस्फीयर में दिन, दिन छोटे हैं और रातें लंबी हैं, तो मतलब यहाँ पे विंटर सीजन चल रहा है, क्योंकि यहाँ पे सन की रेज डायरेक्ट नहीं फॉल हो रही ट्रॉपिक ऑफ, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे।
ठीक है, ये हमने देखा कि जो अर्थ हमारी टिल्टेड है इसलिए ये ऐसा होता है। ठीक है, सिमिलरली अगर हम देखें इसको क्या बोलते हैं, ये हमारा आ गया, हमने देखा कि अर्थ जो है वो क्या है, अर्थ का डे और नाइट शॉर्टर और लॉन्गर है। ठीक है, क्योंकि हमारी अर्थ टिल्टेड है इसीलिए कुछ डे पे लंबी रातें होती है, कुछ डे पे छोटी रातें होती है, क्योंकि अर्थ जो है वो टिल्टेड है। लेकिन सर्कल ऑफ illumination हमें बताता है कि यहाँ तक भाई दिन होगा और यहाँ तक रात शुरू हो जाएगी। आप देख रहे हो ये चीज? एक और बार बताती हूँ मैं आपको, ठीक है, एक और बार देखते हैं। अगर ये, अगर ये लाइन ना होती, ठीक है, तो यहाँ तक तो एक्सटेंड होता ना फिर हमारा डे, पर ये लाइन सर्कल ऑफ illumination ने दिन को यहीं रोक दिया। ठीक है, कहाँ रोक दी? जो सन की रेज है वो यहीं रोक दी। और ये जो हमारा हेमिस्फीयर है, जो एक्सिस है वो टिल्टेड है, वो ये बता रहा है, इसको थोड़ा और बोल्ड करते हैं, ठीक है, ये जो हमारा एक्सिस है वो ये बता रहा है कि भाई ये वाले एरिया में दिन जो है, ये वाले एरिया में डिवाइडेड हो गया है। ठीक है, तो ये वाले एरिया में रात है अभी भी, लेकिन रातें लंबी हैं, रातें लंबी हैं और दिन छोटे हैं। यहाँ पे रातें छोटी हैं, दिन लंबा है। ये रातें छोटी दिन लंबा सिर्फ क्योंकि और टिल्टेड है इसीलिए ही होता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। जब हम ये देख लेते हैं कि हमारा ओके ये हो गया, चलिए हम आगे ये देख लेते हैं कि रेवोल्यूशन क्या होता है। Revolution is the movement of the earth in a fixed place. ठीक है, ये हमारा अर्थ मूव कर रहा है यहाँ पे, ठीक है, एक ही प्लेस पे मूव करी जा रहा है, ठीक है, और ये बीच में क्या है, ये बीच में हमारा है यहाँ पे सन, ठीक है, सन के इर्द गिर्द मूव कर रहा है। तो कभी जब सन इधर इधर भी हो सकती है, फिर मूव मूव करके इधर आएगी, फिर मूव मूव करके इधर आएगी, फिर मूव मूव करके इधर, फिर मूव मूव करके इधर, ठीक है। लेकिन हम अर्थ की हमेशा चार ही डायरेक्शन लेते हैं, इधर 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 इधर। अभी हमने ये वाली डायरेक्शन ली, ठीक है, अभी हमने ये पढ़ा था ना, ये वाला सिस्टम जहाँ पे अर्थ की डायरेक्ट रेज यहाँ पे पड़ रही थी, ये वाला सिस्टम समझा हमने, जब अर्थ की डायरेक्ट रेज यहाँ पे पड़ रही थी, इधर पड़ रही थी, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा था, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर हो रहा था और सदर्न ऊपर हो रहा था समर सीजन और नीचे हो रहा था विंटर सीजन, ठीक है, ऊपर हो रहा था समर सीजन, नीचे हो रहा था विंटर सीजन। और अगर अर्थ की डायरेक्ट रेज इधर पड़ेंगी तो क्या होगा, अभी बताते हैं अभी क्या होगा, एक और डायग्राम बनाते हैं जिससे हमें पता लगेगा क्या होगा। अगर सन फॉर एग्जाम्पल हमारा इधर है, सबसे पहले एक अर्थ बनाएंगे, ठीक है, सबसे पहले एक अर्थ बनाएंगे, ठीक है, हमने ये पढ़ा ना कि सन अभी इधर था, अब हम बोल रहे हैं कि सन इधर है, ये हमारी अर्थ, और हम बोल रहे हैं हमारा जो सन है वो कुछ इस प्रकार है, सन कुछ इस प्रकार है, ठीक है। और हमने इस क्या करना है, सबसे पहले हमने सर्कल ऑफ illumination बनानी है जो अर्थ को डे और नाइट में डिवाइड करती है, जो अर्थ को डे और नाइट में डिवाइड करती है, ठीक है, जो अर्थ को डे और नाइट में डिवाइड करती है, ये बन गया सर्कल ऑफ illumination, ठीक है। यहाँ पे होगा अब दिन और वहां पे होगी रात, ठीक है।
तो इस चीज को जो ये फिनोमिना आपने पढ़ा बेटा, ये फिनोमिना आपने पढ़ा, जब सन की डायरेक्ट रेज इधर होती है, इसको भी एक और नाम से जानते हैं, इसको बोलते हैं समर सॉलिस्टाइस। जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर होती है, ठीक है, और सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर होती है, नॉर्दर्न से मानेंगे तो वो समर सॉलिटाइज बोला जाता है। समर सॉलिटाइज का मतलब ये भी होता है कि रातें लम-, कि रातें छोटी और दिन लंबा सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर सीजन चल रहा है, ठीक है। अभी Seasons के बारे में और इन डिटेल पढ़ेंगे, ठीक है। ये वाला लास्ट देख लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अगर आप ये देखो, यहाँ पे सन है, ये हमने बनाया सर्कल ऑफ illumination, ठीक है। ये हमने बनाए अपने अर्थ के एक्सिस, हमेशा अर्थ इसी तरफ ही झुकी होती है, ठीक है। तो इसलिए हम इसको हमेशा इस तरफ के टिल्ट में ही लेते हैं, भले ही सन, सन तो स्टेटिक है, अर्थ मूव कर रही है, पर अर्थ झुकी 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 ऐसे ही मूव कर रही है, ऐसे नहीं कभी अर्थ ऐसे झुक रही है, कभी ऐसे झुक रही है, ऐसे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी सिचुएशन, राइट। तो अर्थ एक ही तरफ से झुकी होती है और जिसको हम बोलते हैं 26.5 डिग्री पे वो झुकी हुई है, ठीक है। फटाफट मेंशन कर देते हैं, we will mention the equator, ठीक है, इक्वेटर मेंशन करते हैं। ओके, इक्वेटर मेंशन करते हैं। सपोजिटली ये हुआ हमारा इक्वेटर अब, ठीक है, ये हो गया हमारा इक्वेटर। इक्वेटर के ऊपर वाला क्या होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये हो गया Tropic of Cancer, and this is our tropic of, so this is our Tropic of Cancer, this is our Arctic Circle, this is our Tropic of Capricorn, this is Antarctic Circle, ठीक है। ये हमने अर्थ का डायग्राम बना दिया क्योंकि अर्थ क्या है, झुकी हुई है, अर्थ क्या है, झुकी हुई है, ठीक है। समझ आ गया? मेंशन करने की जरूरत है, फटाफट कर लेते हैं, ठीक है, फटाफट कर लेते हैं मेंशन। चलो, नॉर्थ पोल साउथ पोल, ये वाला पार्ट का ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, जितना डायग्राम बनाओगे ना बेटा उतना समझ आएगा। सदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, सदर्न हेमिस्फीयर। इसके बाद equator, equator, Tropic of Cancer, Arctic Circle, Tropic of Capricorn, Antarctic Circle. North pole south pole हमने बता दिया, ठीक है। अब हम ये बोल रहे हैं, अब हम ये बोल रहे हैं कि जो सन की रेज है वो डायरेक्टली पड़ रही है, कहाँ पे पड़ रही है आप देखो, ये वाली साइड टिल्टेड है तो सन की रेज डायरेक्टली इधर पड़ रही है, इसको हमने क्या बोला, केप्रिकॉन, ठीक है। तो सन की रेज कहाँ पड़ रही है डायरेक्ट, सन की रेज डायरेक्ट पड़ रही है अभी इस वक्त ट्रॉपिक ऑफ, एक मिनट, सन की रेज डायरेक्ट पड़ रही है अब ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉन पे, ठीक है। यहाँ पे स्लैंटिंग है, यहाँ पे स्लैंटिंग है और यहाँ पे स्लैंटिंग है, यहाँ पे स्लैंटिंग है, यहाँ पे स्लैंटिंग है और बीच में मान लो यहाँ पे भी स्लैंटिंग है। डायरेक्ट कहाँ पड़ रही है? डायरेक्ट पड़ रही है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे, ठीक है। अब देखते हैं इमेजिकल सिचुएशन कि कहाँ कहाँ हमारा दिन होगा, ठीक है। ये डिवाइड कर रहा है, ये दिन कहाँ कहाँ हमारा डे होगा, फटाफट देख लेते हैं। ये डे होगा, ये डे होगा, ये डे होगा, डे डे डे, ठीक है, ये सारा डे होगा। अब आप देखते हैं कि क्या दिन और रात लंबी छोटी कहाँ है, और रेड पेन ले लेंगे तो देखें तो डे यहाँ पे शॉर्ट है, देखें यहाँ पे तो डे क्या है, डे यहाँ पे शॉर्ट है, तो देखें यहाँ पे डे यहाँ पे शॉर्ट है, डे शॉर्ट है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिन छोटे हैं और रातें, और रातें क्या हैं, रातें लंबी हैं, रातें लंबी हैं, ठीक है। ये नाइट है, ये नाइट है, नाइट लंबी है और दिन छोटे। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अगर डेज शॉर्ट हो, ठीक है, और नाइट्स लॉन्ग हो, नाइट्स लॉन्ग है, तो मतलब यहाँ पे विंटर सीजन चल रहा है, विंटर सीजन चल रहा है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, जैसे कि इंडिया में पाया जाता है। सदर्न हेमिस्फीयर, और जिस टाइम हम क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं ट्वेंटी थर्ड दिसंबर की क्या ली जाती है, डेट ली जाती है। और नीचे यहाँ पे देखो तो डेज लंबे हैं, सदर्न हेमिस्फीयर में डेज लंबे हैं, क्या है, डेज लंबे हैं, डेज, ठीक है, डेज, व्हाट इज हैपनिंग, देखो डेज लंबे हैं, डेज लंबे हैं, डेज लंबे हैं और रातें छोटी हैं यहाँ पे, ठीक है। जिस एज कंपेयर टू देखो रात छोटी है, रात छोटी है, रात छोटी है, डेज लंबे हैं, ठीक है। तो कहने का भाव क्या है कि सदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो रहा है, यहाँ पे समर सीजन है इस वक्त और ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में विंटर सीजन है। इस फिनोमिना को जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में विंटर सीजन हो और डेज शॉर्ट हो, नाइट लंबी हो, उसको विंटर सॉलिस्टाइज भी बोलते हैं। हमेशा याद रखना, विंटर सॉलिस्टाइज भी बोलते हैं। हमेशा याद रखना कि ये जो सॉलिस्टाइज है, दिन लंबे रातें छोटी, रातें लंबे दिन छोटी, ये हमेशा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिमाग रख के बनाया जाता है। और लास्ट बात एक और छोटी सी, क्योंकि हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रहते हैं, right, India lies in the completely in the northern hemisphere, तो इसीलिए हम विंटर्स में क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। ऑन दी अदर हैंड यहाँ पे विंटर है और हम क्रिसमस सेलिब्रेट करें ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को। और समर्स में जैसे कि ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, वो समर्स में विंटर मनाते हैं, इसलिए उल्टा हिसाब किताब है, ऊपर अलग नीचे अलग, क्योंकि सन की डायरेक्ट रेज यहाँ पे पड़ रही हैं।
क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने तो सारा ही पढ़ा दिया है, बट फिर भी एक बार रिवाइज करते हैं। रोटेशन समझ आ गई, अपने एक्सिस पे रोटेट करती है अर्थ, ठीक है। ये ऐसा ग्लोब है, हमेशा ऐसे एक्सिस इसके टिल्टेड रहते हैं, सीधा नहीं होता। सीधे वाली लाइन जो डे और नाइट में बताते हैं, circle of illumination, axis divided axis on the angle of 23 and half, ठीक है। नेक्स्ट रोटेशन समझ आ गई। रेवोल्यूशन क्या है? Revolution the movement of the earth around the sun in the fixed path, और ये फिक्स्ड पाथ को क्या बोलते हैं? इलेप्टिकल मोशन, ठीक है। सर्कल ऑफ इल्यूजन समझ आ गया। अब आता है समझ elliptical motion. The earth is going around the sun in elliptical motion. देखो ये सर्कुलर मोशन हो गया, इलेप्टिकल मोशन होता है ये वाला, ओवल वाला, ठीक है। तो जो सन, ये बीच में सन है और ये अगर हमारी अर्थ है तो वो इलेप्टिकल मोशन में रिवॉल्व होती है। कौन सी मोशन में? इलेप्टिकल मोशन, ठीक है, like not this, this motion, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद एक लास्ट चीज जो है Orbital plane, ठीक है, ये समझते हैं हम Orbital plane क्या होता है। इसके लिए मैम फिर डायग्राम मत बनाओ, ठीक है, इजी इजी डायग्राम बना लेते हैं। जैसे कि ये हमारी हो गई परफेक्ट सर्कल भी तो कैन नॉट मेक, ठीक है। तो परफेक्ट सर्कल के लिए what we need to do is help लेनी पड़ती है, ठीक है। ये हमने बनाई परफेक्ट अर्थ, ठीक है। परफेक्ट अर्थ में हमने बनाया सबसे पहले क्या बनाया, एक्सिस बनाया हमने, ठीक है। हमने क्या बनाया, एक्सिस। नहीं, सबसे पहले हम बनाएंगे सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन जो बीच में डिवाइड करता है डे एंड नाइट में। फिर बनाएंगे हम अपने एक्सिस। सपोजेडली ये हमारा हुआ एक्सिस, ठीक है। और मैं तुम्हें शुरू से बोल रही हूँ कि जो हमारा एक्सिस है, जो हमारा एक्सिस है, ठीक है, ये जो हमारा एक्सिस है, ठीक है, ये कौन सा एंगल है अभी तक तो याद होना चाहिए, 23 एंड हाफ डिग्री के एंगल पे झुकी हुई है, टिल्ट है, ठीक है, टिल्ट है। तो ये क्या हो गया, ये वर्टिकल प्लेन हो गया, ये वर्टिकल ऑर्बिट हो गया, वर्टिकल ऑर्बिट हो गया। और हमें ये भी पता है कि बीच में इक्वेटर कट कर रहा है, ठीक है, बीच में क्या कर रहा है, इक्वेटर कट कर रहा है, ये इक्वेटर बीच में कट कर रहा है, ठीक है। तो अब आप ये देखो, इस प्लेन को बोलते हैं Orbital plane, ठीक है। ये वाले प्लेन को बोलते हैं, ये वाले प्लेन को, ये वाले, ये वाले एंगल को बोलते हैं Orbital plane. और आपकी बुक में यही लिखा है Orbital plane. आपको ये देखना है कि अर्थ जो है वो 23 के एंगल पे झुकी हुई है, ठीक है, और ये वाला जो प्लेन है इसको बोलते हैं हम Orbital plane. और Orbital plane का एंगल क्या है, 66 एंड हाफ डिग्री। मैम ये दोनों याद करने पड़ेंगे, दोनों बहुत ही सिंपल है। अगर हम ये वाला एंगल देखें, ठीक है, अगर हम ये एंगल देखें, this angle is 90 degree angle, ठीक है, ये वाला जो एंगल है ये क्या है, 90 डिग्री ऑफ एंगल है, ठीक है, 90 डिग्री टोटल हो गया हमारा।
और हमें ये पता है कि ये वाला जो एंगल है ये 90, ये 23 पे क्या है, 23 degree and half, sorry 23 and half degree पर झुकी हुई है। 23 एंड हाफ डिग्री पे क्या है, टिल्ट है। तो 90 minus 23 degree and half is equal to 66 and half degree पर ये Orbital plane बनाती है, ठीक है। अगर हम, अगर हम फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, सब कुछ भूल के, एक मिनट, ये लाइन भूल जाएं हम अपनी, ठीक है, ये लाइन भूल जाएं, ये वाला लाइन, ठीक है, ये वाला लाइन भूल जाएं, और अगर हम देखें कि अर्थ टिल्टेड है, ये इसका Orbital plane हुआ, तो ये 66 एंड हाफ डिग्री बनाती है, ठीक है। तो 23 एंड हाफ डिग्री पे टिल्टेड है, और टिल्ट से लेके, टिल्ट से लेके इक्वेटर का जो एंगल है वो 66 डिग्री एंड हाफ है। इसको ऑर्बिटल, इसको क्या बोलते हैं, इसको Orbital plane बोलते हैं, ठीक है। अब समझ आया Orbital plane. The axis of the earth which is imaginary line, देखो बेटा, the axis of the earth, ये एक्स, ये अर्थ, ठीक है, और ये इसका एक्सिस, ठीक है, ये इसका एक्सिस एक इमेजिनरी लाइन है, ये एंगल बनाती है 66 एंड हाफ, ये वाला जो एंगल है 66 है, लेकिन हम सर्कल ऑफ इल्यूजन बनाते हैं, ये टिल्ट है 23 एंड हाफ डिग्री सेल्सियस पे, ओ सॉरी डिग्री पे, ठीक है, समझ आ गया। Circle of illusion, axis tilt है 23 एंड हाफ डिग्री पे, Orbital plane बनाती है 66 एंड हाफ डिग्री, ठीक है। इसके बाद I guess एक बचा है Leap year. तो जब हम रेवोल्यूशन की बात करते हैं, ठीक है, जब हम रेवोल्यूशन की बात करते हैं दिस, तो अर्थ को पूरा रेवोल्यूट करने में, एक रिवॉल्व सन का राउंड करने में कितना टाइम लगता है? टाइम लगता है 36, ठीक है, वन, वन रोटेशन, ठीक है, वन रोटेशन यानी कि एक बार रोटेट करने में कितने दिन लगते हैं? एक दिन लगता है, यानी 24 आवर्स, ठीक है। वन रेवोल्यूशन करने में एक बार सन के आगे घूमने, ये देखो ये अर्थ है, ये एक्सिस पे घूम रही है, ठीक है, ठीक है। अब बात होती है, ये एक इमेजिनरी ऑर्बिट है, ठीक है, यहाँ पे हमारा बीच में सन है और यहाँ पे अर्थ है, और अर्थ एक फुल रोटेशन करने में कितना दिन लगाती है? लगाती है 365 एंड हाफ डेज, ठीक है। लेकिन मैम हम तो हमेशा 365 गिनते हैं, बिल्कुल, तो हम क्या काउंट करते हैं 365, ठीक है, और अंडर हाफ बोल रहे हैं यानी कि वन बाय फोर, ठीक है, not, not under half, it's one by four, it's one by four, ठीक है, 365 वन बाय फोर डिग्री, एक चौथाई, ठीक है। तो एक चौथाई को अगर हम डिवाइड करें एक दिन के अंदर, ठीक है, एक दिन के अंदर 24 आवर्स होते हैं, इसको अगर डिवाइड करें 4 से, ठीक है, ठीक है, वन बाय फोर कर रहे हैं तो क्या आंसर निकलेगा? सिक्स। क्या आंसर निकलेगा? सिक्स। समझ आया? मैथ समझ आई? Maths OP. वन Rotation जो अर्थ घूम रही है 24 आवर्स में कर रही है, वन रेवोल्यूशन कर रही है सिक्सटी थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव पूरा दिन और आधा, मतलब आधा भी नहीं, वन फोर्थ, आधे दिन का भी आधा, होल का आधा, आधे का भी आधा, फ्रैक्शंस कर रहे हो ना तुम, <clears throat> ठीक है, वन बाय फोर, तो मतलब ये सिक्स आवर्स हो गए, सिक्स आवर्स हो गए। किया ना हमने twenty four divided by four, twenty four hours divided by four, four six twenty four, ठीक है, समझ आ गया। तो अब ये हो गया हमारा सिक्स आवर्स। तो वैसे तो हम for example year one three sixty five count करते हैं, ईयर टू थ्री सिक्सटी फाइव काउंट करते हैं, ईयर थ्री थ्री सिक्सटी फाइव करते हैं, लेकिन चौथे साल six plus six plus six plus six add करते रहते हैं, ठीक है, six plus six plus six plus six add करते रहते हैं। हर फोर इयर्स बाद हम जो सिक्स, जो वन फोर्थ है इसका, जो वन फोर्थ है वो सिक्स इयर्स वन ईयर में, ठीक है, फिर दूसरे ईयर का सिक्स आवर्स काउंट कर लिया, फिर थ्री थर्ड ईयर का सिक्स आवर्स काउंट कर लिया, फिर फोर इयर्स का सिक्स कर लिया, तो six plus six twelve plus six plus six makes twenty four, यानी कि एक पूरा दिन हम ऐड कर देते हैं एवरी फोर इयर्स। हर चार साल के बाद हम एक पूरा दिन ऐड कर देते हैं विच मेक्स थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स। इसीलिए हम फेब्रुअरी में, फेब्रुअरी में ट्वेंटी नाइन डेज कर देते हैं, उसको बोलते हैं Leap year, उसको बोलते हैं Leap year. तो जो हमारी अर्थ है वो थ्री सिक्सटी फाइव डेज नहीं कंप्लीट करती, थ्री सिक्सटी फाइव वन बाय फोर, यानी कि एक दिन का चौथा हिस्सा, यानी कि छह घंटे और घूमती है एक पूरे साल में। लेकिन हमको वो समझ नहीं आता, इसलिए हमने हर साल वो छह छह घंटे ऐड करते रहे, लेकिन चौथे साल हम वो six years six plus six plus six plus six makes twenty four, यानी कि एक पूरा दिन। तो हम एक पूरा दिन ऐड करते हैं हर फोर इयर्स बाद इन फेब्रवरी, वरना फरवरी में ट्वेंटी एट डेज होते हैं, ट्वेंटी नाइन ऐड करते हैं एवरी फोर इयर्स, इसलिए उसको बोलते हैं Leap year. ठीक है, तो Leap year हमें समझ आ गया। Leap year क्या होता है? Six hours saved every year, हर साल हम सिक्स इयर्स को सेव करते हैं, ठीक है, और एक दिन ऐड करते हैं एवरी फोर इयर्स के बाद, और वो बन जाता है Leap year. और ये Leap year कब देखते हैं? सरप्लस डे, ये एक्स्ट्रा डे हम ऐड करते हैं फरवरी के अंदर, और every fourth year February has twenty nine years. Twenty nine years नहीं होते यूजुअली, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट, एक साल में ट्वेंटी नाइन ऐड करते हैं फोर इयर्स जब कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए जब Leap year होता है उसके अंदर थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं, right. I hope I have made myself clear. अब बात आती है Seasons की, ठीक है। हमने विंटर की हमने तो पहले ही समझा दिया था। विंटर सीजन होता है, समर सीजन होता है, स्प्रिंग सीजन होता है, ऑटम सीजन होता है, ठीक है। विंटर सीजन, अब हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पर रहते हैं इंडिया में, तो हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात करेंगे, ठीक है। एक और बात समझ लेते हैं, जब सन की डायरेक्ट रेज, ठीक है, अब हम बात करते हैं समर सीजन की पहले, ठीक है। तो ये हो रहा है हमारा समर सीजन। समर सीजन में क्या है, सन की डायरेक्ट रेज पड़ रही है कहाँ पे, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे डायरेक्ट रेज पड़ रही है और ऊपर वाले हिस्से में मतलब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पे डायरेक्ट रेज पड़ रही है। तो यहाँ पे दिन ऑटोमेटिकली लंबे हो जाएंगे और रातें छोटी हो जाएंगी, क्योंकि हम डिवाइड करते हैं, क्योंकि हमारी earth है टिल्टेड, इसीलिए हम सर्कल ऑफ illumination से दिन काउंट करते हैं अपना। तो ऊपर हो रहा है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में विंटर, अ, समर हो रही है और सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर हो रही है, क्योंकि यहाँ पर सन की डायरेक्ट रेज नहीं पड़ रही। इस फिनोमिना को हम समर सॉलिटाइज भी बोलते हैं। सिमिलरली अभी हमने पढ़ा ये सेम चीज कि विंटर सीजन है तो सारी की सारी सन की रेज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे पड़ रही है, जो कि सदर्न हेमिस्फीयर में है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे समर सीजन होगा, मतलब दिन लंबे होंगे, रातें छोटी होंगी। ऊपर जाने की हम रहते हैं इंडिया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पे लाइक करता है, यहाँ पे विंटर सीजन होगा, दिन छोटे और रातें लंबी, ठीक है। इसलिए हम अपना क्रिसमस जो है दिसंबर में सेलिब्रेट करते हैं और दिसंबर में क्रिसमस होता है विंटर सीजन में। हमारे यहाँ विंटर होता है, ऑस्ट्रेलिया में समर्स के अंदर क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि Australia lies in the summer hemisphere, sorry southern hemisphere, ठीक है। चलिए लास्ट पार्ट कंप्लीट करते हैं फटाफट। मैम एक बात बताओ, ऑटम और स्प्रिंग सीजन में क्या होता है? यहाँ पे तो बहुत ज्यादा गर्मी भी नहीं होती, बहुत ज्यादा ठंड भी नहीं होती। तो यहाँ पे जो सन की डायरेक्शन है, यहाँ पे देखो समर है यहाँ पे, ठीक है, हम कंप्लीटली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं, तो सन की रेज डायरेक्टली कहाँ पड़ रही है, ऊपर की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, समर सॉलिटाइज होगा 21 जून में, ठीक है, और नीचे विंटर होगा, ऊपर समर सीजन चल रहा होगा जहाँ पे हम रहते हैं। इधर क्या होता है, यहाँ पे 22 दिसंबर, ठीक है, ठंड चल रही है, विंटर सीजन है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे समर सीजन। लेकिन जब सन, क्योंकि इलेप्टिकल मोशन है, यहाँ वाली चीजें दूर हैं क्योंकि इलेप्टिकल मोशन है, देखो सर्कुलर नहीं है। अगर सर्कल होता तो यहाँ पे भी इक्वल लाइट जाती, हीट जाती, यहाँ पे भी इक्वल जाती, यहाँ पे भी जाती इक्वल, यहाँ पे भी जाती। जब सन, जब सन के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रही है अर्थ, लेकिन इलेप्टिकल मोशन है, इक्वल लाइट कभी नहीं जाती। जब ये सन है, ये अर्थ है, तो ये दूर पड़ रहा है, ठीक है, तो जहां इस वाले साइड पे जाएगी रेज वहीं पर ही समर होगा। ये सन है, यहाँ पे अर्थ है, तो यहाँ पे जिस अर्थ के पास में जाएगी रोटेट करते हुए, वहां पर ही क्या होगा, वहां पर ही विंटर या समर होगा। ऊपर नीचे का देखेंगे, लेकिन जब यहाँ पे सन इस तरफ होता है, सन ये है और अर्थ इस तरफ होती है और अर्थ इस तरफ होती है, यहाँ पे इक्वल हीट जाती है। यानी कि जब स्प्रिंग सीजन हो सितंबर के टाइम पे या फिर मार्च के टाइम पे, ठीक है, मार्च के टाइम पे स्प्रिंग सीजन हो या स्प्रिंग सीजन हो सितंबर के टाइम पे या ऑटम सीजन हो मार्च के टाइम पे, तो ये क्या होता है, यहाँ पे इक्वल क्या जाती है, इक्वल हीट जाती है। तो ना ही यहाँ पे बहुत ज्यादा बड़ा दिन होता है, ना ही बहुत ज्यादा छोटी रात होती है, ऑलमोस्ट इक्वल होता है, बहुत ज्यादा इक्वल नहीं होता बट ऑलमोस्ट इक्वल होता है। इसको बोलते हैं इक्विनॉक्स, इसको बोलते हैं इक्विनॉक्स, ठीक है। Summer solstice, winter solstice, equinox, autumn and summer season, autumn and spring season, right. ये आपके आंसर्स लिखे हैं समर सोलिस्टाइस के कि 21 जून को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो है वो टिल्टेड होता है सन की तरफ, ठीक है। रेज जो होती हैं वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पड़ती हैं और एज अ रिजल्ट यहाँ पे हीट ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है, इसीलिए। और जो पोल्स होते हैं वहां पे लेस होती है, ऊपर वाले पोल पे भी नीचे वाले पोल, पोल पे तो हमेशा ही लेस होती है, ठीक है। तो north pole is inclined towards the sun and the places beyond the Arctic circle experience day light for 6 months, ठीक है। नेक्स्ट आता है, since a large portion of northern hemisphere is getting light from the sun, there is summer season in the summer season in the summer season in the northern hemisphere. Same ही होता है भैया, टिल्ट होगा तो नीचे क्या हो जाएगा, ऊपर गर्मी है नीचे सर्दी, ऊपर सर्दी है तो नीचे गर्मी, क्योंकि रीजन यही है अर्थ हमारी टिल्टेड है। तो ऋषभ का आंसर यहाँ पे क्लियर हो जाना चाहिए कि अगर क्योंकि अर्थ टिल्टेड है, ठीक है, क्योंकि अर्थ टिल्टेड है और अगर मम्मी इंडिया में काम कर रही हैं, ठीक है, दिन में, सॉरी रात में, तो वहां पे दिन इसलिए होगा क्योंकि डे और नाइट का भी फर्क है। सन की रेज जहां पड़ेंगी वहां डे होगा, सन की रेज जहां नहीं पड़ेंगी वहां पे नाइट होगी। प्लस जब रातें लंबी होती हैं और दिन छोटे होते हैं वो विंटर सीजन होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। हमेशा इंडिया को दिमाग में रखना। और नीचे नॉर्थ और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सदर्न हेमिस्फीयर उल्टा चलेगा, ऊपर विंटर है नीचे समर होगा, ठीक है, ऊपर समर है नीचे विंटर होगा। और पोल्स पे हमेशा जो लाइट है सन की वो स्लैंटिंग जाती है, कभी भी डायरेक्ट नहीं होती, तो वहां पे हमेशा ठंड होती है, भले ही वो नॉर्थ पोल हो या वो साउथ पोल हो, right. So with this children we complete our lecture. I hope आपको बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा। इनफैक्ट ऋषभ को भी बहुत अच्छे से समझ आ गया। कोई डाउट है नीचे लिख सकते हो और डायग्राम जरूर बनाओ। Alright, bye bye, see you next time.